की बाबा बैजनात की संथाल परगना रह्याग धर्ती बाबा बैजनात और बीर बांटा सिदो काना बाग की धर्ती है सानाम को बाबा को बोया मिसी को डोबोग जोहार अपने सनी के नमश्कार की हल चाल जहें मंजपर उपस्तित भारतिये जनता पार्टी के बरिष्ट सैयोगी गाण केंद्रिये मंत्री मंडल के मेरे साथी गाण संसत के मेरे साथी गाण विदायक गाण और देवघर के मेरे प्यारे भावी और बहनों कल देवघर की दिवाली पूरा देवघर दीप मालाएं प्रजवलित कर और पुरा देश देख रहा था कि जब विकास की गंगा बहती है तब जन जन के दिल में कितना आनंद होता है कितना उमंग होता है वो कल पूरे देश ने आपने दीपक जला करके पूरे देश को संदेश दिया है और आज मैं नये नये एरपोर्ट देवघर से निकला और बाबा के चरणों में जाने से पहले रास्ते में जिस उमंग और उत्सा से आप सब आशिरवात देने के लिए आये थे पूरा जार्खन पूरा देवघर पूरा मेरा सांथाल परंगना आपने जो प्यार दिया है जो आशिरवात दिये हैं मेरे जीवन की एक बहुत बड़ी पूंजी है एक तरफ एक तरफ बाबा का आशिरवात और दूसरी तरफ इश्वर रुप जनता जनारदन का आशिरवात दोदो आशिरवात कितना बड़े शक्ति देते हैं वो आप भी जानते हैं मैं भी जानता भाईयों बेनों स्रावनी मेले की तयारी और अब बाबा धाम में पहले से अनेग रंग रूप से मनेगी पूरा हमारा महिना उमंग और उत्सा से बितने वाला है मुझे भी कुछ पहले समय पहले बाबा धाम पुझ बाबा के चरणों में जाके दर्शन पुझन अर्चन करने का सौभागी मिला उससे पहले जारखन के विकास के लिए हजारों करोड रुपियों के योजनाओं को भी बाबा के चरणों में और जनता जनारदन के चरणों में अर्पित किया आप जनता जनारदन और विशेश रुप से बाबा धाम में जिस प्रकार सुभीधाओं का विस्तार हुआ है उससे मेरे कावडिया और स्रधालूं उनको तो अनेक प्रकार की सुभीधा होने वाली है जिस नए एरपोर्ड का सिलान्यास करने में मुझे यहां देवखर आने का सौभागे मिला था आज उसका लोकारपन करने का आउसर मिला है आपको याद होगा पहले योजना की गोशनाएं होती थी फिर एक दो सरकार जाने के बाद आकर कोई पत्थर लगा के जाता था और पत्थर लटकता रहता था दो-चार सरकारे चलने के बाद कोई और आता था फिर वो इंट लगाना शुरू करता था और पताने कितनी सरकारे जाने के बाद एकि वो जना सामने दिखती थी आज हम उस राकार्य संस्कृति को लाए हैं उस राजनीतिक संस्कृति को लाए हैं उस गवरनेंस के मोडल को लाए हैं कि जिसका सिलान्यास हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम करते हैं हम जनता के हक के पाई पाई की कीमत समझते हैं जनता के पसिने से आए हुए पैसों का मुल्य समझते हैं और इसलिए जनता जनारदन का एक पैसा भी बरबाद न हो जाए पैसों का समय पर उप्योग हो और पैसों का जो उप्योग हो वो जनता जनारदन के लिए काम आये इस संकल्प को ले करके हम चलते हैं साथियो आपने अपना स्थे दे कर मुझे जिस तरह अपना रणी बना लिया है उसको मैं तेज विकास करके सबका विकास करके चुकाने का इमानदारी से प्रयास करता रहा हूं करता रहा हूंगा आज सोला हजार करोड रुपिये से ज़्यादा किये योजनाएं इसी दिशा में एक महत्वपुण कदम है भावी और बेनो भारत आस्था अध्यात्मा और तिर्तस्थलों की धर्ती है तिर्ती यात्राओंने हमें बहतर समाज और बहतर राश के रुप में गड़ा है हमें देवघर को ही देखे तो यहां शीव भी है और शक्ती भी है जोतरलिंग और शक्ति भीट यहां दोनों मौजूद है हर साल लाखों असरत धालो दूर दूर से यहां गंगा जल लेकर आते हैं धेश के अलग-अलग कोने से आते हैं बड़ी भक्ति भाल से आते हैं लोगों को एक दूसरे की भाशा बोली पले समझ आए और ना आए लेकिन हमारी आस्था हमारी सांस्कृतिक विरासत यह सांजी अमानत है भारत की इनी धरोहरों को सुरक्षित करने इन तक पहुंतने का मार्ग आसान बनाने के लिए आज अभूत्पुर्वन निवेश किया जा रहा है बाबा बैदनात दाम हो काशी विश्वनात दाम हो केदारनात दाम हो अयोध्या दाम हो रामा एन सरकीट हो भगवान बुद्ध से जुड़े पवित्र स्थान हो देश में आस्था अध्यात्म और एतिहासिक मात्व से जुड़े हर स्थान में आदुनिक स्विदाएं तयार की जा रही है साथियों आज परियतन दुनिया के अनेख देशों में एक आकर्शक उद्योग के रुपे रोजगार का बहुत बड़ा माध्यम बड़ा हुआ है आज पूरी दुनिया में अनेख देश हैं जिनकी पूरी अर्थे बवस्ता सिर्फ और सिर्फ परियत्रकों के भरों से चल रही है भारत के कोने कोने में परियतन की शक्ति अपार है बहुत सामर्थ पड़ा हुआ है हमें इसे और बढ़ाने की जरूरत है आज दुनिया नए स्थानों को, नए कल्चर को, नई चीजों को देखना चाहती है समझना चाहती है, जूड़ना चाहती है लोग कुछ दसक पहले की विरासत देखकर आँखे चोड़ी करती लेते हैं उनको कभी कभी लगता अच्छा है लेकिन जब भारत में आते हैं और यहां हर कौने में हर पत्थर पे हजारों साल पुरानी यादे वहां पर समाईद हुई देखते हैं हजारों साल पुरानी इन महान परंपरा दुनिया जब देखती हैं तो चकाचोंद उनके मन को प्रभावित कर देती है इसलिए आज यह समय की मांग है कि भारत अपनी विरासत को चाना से ज़्यादा और तेजी के साथ समुरक्षित करें बहां आदुनिक सुभीदाएं बढ़ाएं और हम यह पूरे देश में देख रहे हैं कि बीते बर्षों में जिन भी तिर्टस्तनों को आदुनिक सुभीदाओं से जोड़ा गया वहां यात्रियों की संख्या परियटों की संख्या अनेक गुना बढ़ गई है इसका सीधा लाब वहां रहने वाले आसपास के गाउं के लोग आसपास के जीले के लोग उनको इनका बहुत बढ़ा लाब होता है मैं बाबा धाम के आप लोगों को बाबा विश्वनात की नगरी काशी का एक उदान देना चाहता हूं जबसे काशी में विकात ने गती पकड़ी है काशी विश्वनात परिशत का सुंदरी करण हुआ है बनारस आने वाले स्रद्दालों की संक्या में कई गुना बढ़ोत्री हुई है तीन साल पहले की तुलना में इस साल वारा नसी में अभी तक तीन गुना अधिक यात्री आये हैं इस वृद्धी के चलते होटल वाले हो, धाबे वाले हो, नाव वाले हो, ओटो रिक्षा वाले हो, फूल पौधे बेचने वाले हो, पूजा का सामान बेचने वाले हो, इतना ही नहीं चाई बेचने वालों को भी बहुत फाइदा हो रहा है, उनका कारोबार बहुत बड़ा है, वहाँ जो हस्त सिल्प का काम होता है, कारीगर बुनकर जो सामान बनाते हैं, उसकी विक्री भी बहुत ज्यादा बड़ी है, साथियों, ऐसा ही प्रभाव, हम केदारना दाम में भी देख रहे हैं, जब बहाँ पुनर निर्मान नहीं हुआ था, जब बहाँ सुभिदाए नहीं बड़ी थी, तो कपाण खुलने की शुरुवाती दो महिने में, एवरेज दो धाई लाठी आते थी, इस साल कपाण खुलने के शुरुवाती दो महिनों में, करीब करीब नव लाग स्रद्धालों बाबा केदार के दर्शन कर चुपे, ऐसा ही ये कुदारण, आपको पता होगा, गुजरात में मा नरदा के तड़ पर, सरदार वल्लब भाई पटेल की, विश्व की सबसे उची प्रतीमा बनी है, स्टेची अफ यूनिटी, उस जगा पर जाने के आ, उसके निर्मान के कारण, और वो पुरा छेत्रा, मेरे आदिवासी भाई बेहनों का छेत्र है, वहां अमारे आदिवासी भाई बेहन की रोजी रोटी कमाते हैं, स्टेची अफ यूनिटी बनने के बाद, लाखों की तादाज में हां लोग आते हैं, और ये टुरिस्ट, वहां पर होटल, वहां के डाबों में, हैंडिकाप के सामान करीदना, सेक्रों करोड रुपे भी इसका सीधा लाफ वहां रहने वाले लोगों को हो रहा है, मेरे आदिवासी भाईयों बेहनों को हो रहा है, यानि जब परियतन बढ़ता है, तो इसका फाइदा करीब को होता है, आदिवासी को होता है, दलीत, वंचित, पिछडे को होता है, चार खणने भी बढ़ती हुई कनेक्टिविटी आस्ता के स्थलों का सुन्दरी करन पर्याटन को बढ़ाएगा यहां पर रोजी रोटी को अवसर देगा नव जवानों के लिए नए मौके मिलेंगे स्थानिये लोगों की आय बढ़ेगी यह हमारी सरकार के लिए बहुत गर्व की बात है कि 15 नवंबर हर कोई गर्व करता है पुरे देश में 15 नवंबर पगवान बिर्शाम मुंडा के जन्म दिवस को हमने जन जातिय गवरव दिवस गोशित किया है और अब पूरा हिंदुस्तान हर वर्ष इस बात को मनाएगा धर्टियावा बिर्शाम मुंडा के बहतरीन और अधुलिक संग्राने के निर्मान का सौपाग्य भी हमें ही मिला है मुझे विस्वास है जो परियोजनाए आज हमने शुरू किया है वो जारखन के विकास को नई गती देने जा रही है भाई जो और बहनों हमारे लिए सबका साथ सबका विकास सबका विस्वास और सबका प्रयास ये सिर्व नारा नहीं है कल जो आप दीब जला रहे थे आज रास्ते पर उमंग उत्सा से जो उमर पड़े थे और आज भी जहां मेरी नजर पहुत रही है लोग ही लोग है इसका मतलब है कि लोगों को विकास चाहिए और विकास के लिए सबका साथ मिलता है और सबका साथ सबका विकास ये मोडेल आज देव घर में सबके सामने नजर आ रहा है भाईयों बैनों ये जो विकास हो रहा है ये सिर्फ एक नारा बोले के लिए नहीं है कि हमारी निष्ठा का प्रमाण है हमारी नियत का प्रमाण है हमारे परिश्रम का प्रमाण है पीते आठ वर्षों में हमें उनको सजक्त किया है जिनको पहले सिर्व राज नितिक नारों में समेट दिया गया था वो गरीब वो आदिवासी वो दलीब वो पिछडा वो हमारी बेहने बेटियों जिनका नंबर हमेशा सबसे अंत में आता था वो आज हमारी सरकार के लिए पहली पंग्ति में है हमारी प्रात्विक्ताओं में पहले पाइदान पर है वो खेतर जो विकास की दोड़ में पीछे रह गए हम उनको आगे लाने के लिए दिन रात मैनत कर रहे हैं साथियों आज बाबा धाम बैं मैं आप से एक सवाल करना चाहता आप मुझे जवाब देने की ज़रुत देए कर मन में सोचिए अज जो काम हो रहे देश यही है लोग यही है दबतर्व ही है अपसर्व ही है तो कै पहले होने चाहिए थे उप मैं नहीं होने चाहिए जिसके दिल में सेवा भाव नहीं सत्ता भाव भर जाता है और यह सत्ता भाव के कारण तो लंबे समय तक जो सरकारों में रहे उनकी प्रात्विक्ता सत्ता सर्वसत्ता सब्दूर सत्ता कहां से मिले वहां से पाणा सिर्फ सत्ता यही उनका स्खयाल यही उनका मंत्रा वही उनकी प्रात्विक्ता सेवा कभी उनकी प्रात्विक्ता नहीं रही अगर रहती तो देश आज आजादी के 45 साल मना रहा है बहुत आगे पहुँच चुका होता भाईयो ऐसे में गबस्त ऐसी बन गई कि जिसके पाद पहुँच थी सिफारस थी जो धनवान था वही सारी सुविधाओं तक पहुच पाता था और सावी सुविधाओं उसी के हो जाती है पहले से जितने दूर थे जो गरीब थे दलीद थे पिछडे आदिवासी थे उन तक सुविधा भी उतनी ही देर से पहुचते थी उनका नंबर ही नहीं लगता था इसलिए जारखन को संधाल प्रगना के इस बहुत बड़े खेत्र को सुविधाओं के लिए इंतजार करना पड़ा और मुझे गर्वा है कि भाजपा की सरकार एंडिय की सरकार गरीब की सेवा की भावना से उनके लिए जीजान से काम कर रही है हम गाउं गाउं तक सड़के बना रहे हैं ताकि सुविधा मिले तो सब को मिले हम गरीबों के लिए नए गर बन रहा है जारखन के बारा लाग गरीब परिवारों को पक्के घर मिले हैं भाईयो बैनो हमारी सरकार बनने के बाद बारा लाग गरीब भाईयों को मेरे आदिवासी भाई बैनों को पक्के घर मिले हैं हर परिवार को बिजली मिले, परियाप्त बिजली मिले, गरीब से गरीब बैनों को रसोई गैस मिले, हर गर जल पहुँचे, इसके लिए हम निरंतर काम कर रहे हैं। हमारी सरकार के ऐसे ही प्रयासों से मेरे गरीब भाई बैनों मैं, गरीबों के विरूर लड़ने का, गरीबी के खिलाब लड़ने के लिए तैयार करने का, गरीबी दूर करने का नया साहस पैदा हुआ है। बाई और बैनो हमारी सरकार गरीब की मुसिबते समझती हैं गरीब के सुखदुक की साथी हैं कोरोना के इस कालगण में सो साल की सबसे बड़ी माहमारी आई इस दोरान हमारी सरकार ने गरिप को मुप्त वैक्सिन से लेकर उनके खाने पिने तक हर चीज का ध्यान रखा और इतना बड़ा देश कोई गरिप के घर का चूला न जले इसकी हमने पूरी तकेदारी की ताकी गरिप भूखा न सो जाए जारखन के भी लाखों लोगों को केंद्र सरकार की मुप्त राशन वाली योजना का लाब मिल रहा है भाई और बैनों आज मुझे एम्स देवघर में नई सुविधाय सुरू करने का भी मोका मिला है जारखन में स्वास्त सेवाओं की बहतरी के लिए हम निरंतर काम कर रहे हैं यही जारखन की धर्ती है जहां से जब रगुवर्दाजी मुख्यमंत्री थे आयुश्मान भारत योजना का उद्गाटन प्रारम यही जारखन से हुआ रहा है इस योजना के तहट देश के तीर करोड गरीब मरीजों को मुप्त इलाज मिल चुका है इसमें जारखन के भी बारा लाग से अधिक बहन भाईयों उन्हों इसका लाब लिया है इन लोगों ने अस्पताल में भरती होकर अपना मुप्त इलाज कराया है आप कल पना कर सकते हैं इससे सिर्फ जारखन के गरीबों को ही चौदा सो करोड रुपिये अगर ये योजना न होती तो उनको अस्पताल के चौदा सो करोड रुपिये का बिल भरना पड़ता आज इस योजना के कारां जारखन के लोगों के जेब में वो चौदा सो करोड रुपिया बज गया है मेरे भाईयो बेहनों सोचिए इतना पैसा खर्च करके इलाज करने के वज़ाए मेरा गरीब भाई बेहन तो यही सोचता कि बहे कुछ ने करना है थोड़ी तकलीफ होगी अब कितने दिन जीना है भाईयो बेहनों वो दवाही न करवाते घर पे बैठे रहते मेरी माता है तो बताती भी नहीं कि मुझे पीडा हो रही है क्योंकि मा को रहता है कहीं बेटे को कर्ज हो जाएगा वो दर्द जिलती रहती लेकिन मा तेरे लेकिन भाजपा सरकार के योजना गरीब के लिए बहुत बड़ा संबल बन कर आई है आईश्मान भारत योजना की वज़े से जार खंड के लोगों को गरीबों को देश के दूसरे बड़े शहरों के अस्पतालों में भी बहुत मदद मिल रही है यहां देवगर में एंस मन इसे भी गरीबों की बहुत बचत होनी वाली है साथियों आदिवासी समाज का सस्क्रण उनके बच्चों का उजवल भविश भाजपा की प्राक्विकता है इकेंद्र सरकार की नीतियों में साप साप जलकता है देश के सो से अधिक आकांची जिलों में अनेक जिले जार्ख के हैं उसमें भी अधिकतर मेरे ये संधाल परंगना में हैं कुछ महिने पहले ही देश के 44 जनजातिय जिलों में 4G मोबाइल कनेक्टिविटी मजबूत करने के लिए बड़ा फैसला लिया गया है इसके लिए सरकार लगबग 6,000 करोड उपे खर्च करने जा रही हैं इसका आप जार्खन का लेक जिलों में रहने वाले मेरे आदिवासी भाई बेनों यहां के युवाओं को होने वाला है इससे जनजातिय जिलों में डिजिटल इंडिया का यानि आन्लाइन सरकारी सेवाओं का लाप और बहतर तरीके से मिल पाएगा जार्खन एक लब्वे मॉडल स्कूलों के नेटवर्क का भी बहुत बड़ा लाबारती है केंदर सरकार जार्खन में नंबे से अधीक एक लब्वे स्कूल बना रहा है भाई और बैनों जार्खन में प्राकुर्दिक संपदा भी है और सम्रुद्ध होने का सामर्थ भी है बीते कुछ वर्षों में केंद प्रा की जा सकते थी कि जार्खन पाइप से रसोई गैस और सीएंजी आधारी ट्रैफिक के मामले में देश के अवल राज्य में होगा आज प्रधान मंति उर्जा गंगा योजना के कारण यह संभव हो रहा है सिंद्री खाज्यकार खाना जो बंद पड़ गया था उसे फि जूरिया पर विदेशी निर्भरता को कम करेगा भाई और बैनों जार्खन के पाथ देश का अग्रणी अवद्योकिक राज्य बनने की हर संभावना मौजूद है आज संथाल परगना के लिए पहले फोर्लेन हाइवे का भी सलानयास किया गया है इससे पूरे अंचल में कनेक्टिविटी को विस्तार होने वाला है साहब गंज में गंगा नदी पर मल्टी मोडल हब भी बनाया गया है ताकि यहां के उद्योगों को हंदिया से वानार्जी पर बने नदी जलमार का भी लाम मिल सकेगा जारखन को समुद्री रास्ते से कनेक्ट करने के लिए जो भी प्रयास हो रहे है उससे यहां उद्योग लगाना बहुत आसार हो जाएगा यहां कच्चा माल भी और जब उत्पादन होगा तो जारखन यहां के गरीब को आदिवासी को रोजगार के लिए यहां से कभी उसको बहार जाना नहीं पड़ेगा हिंदुस्तान के और कौनों में जुगी जोपड़ी में जीने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ेगा और यहीं तो हमारा सबका साथ सबका विकास का राह है साथ क्यों विकास के इनकारियों के बीच आज मैं आप सभी को एक बात से भी सतक करना चाहता हूँ आज मारे देश के सामने एक और ऐसी चुनावती आखड़ी हुई है जिसे हर देश वाची को जानना और समझना है यह चुनावती है शौटकट की राजनीची की बहुत आसान होता है लोग लुभावन वाईदे करके शौटकट अपना कर लोगों से वोट बटोन लेना शौटकट अपनाने वालों को ना मेहनत करनी पड़ती है और ना ही उन्हें दूरगामी परणामों के बारे में सोचना पड़ता है लेकिन ये बहुत बड़ी सच्चाई है कि जिस देश की राजनीची सौटकट पर आधारिद हो जाती है उसका एक ना एक दिन सौट सरकिट भी हो ही जाता है शौटकट की राजनीची देश को तबाह कर देती है भारत में हमें ऐसी शौटकट अपनाने वाली राजनीची से दूर रहना अगर हमें आजहादी के सोवर्थ पर भारत को नहीं उचाई पर ले जा रहा है तो उसके लिए परिश्रम की पराकास्टा करनी है और परिश्रम का कोई शौटकट नहीं होता भाई यो बैनो आज हदी के बाद देश में जो राजनीची दल हावी रहे उन्होंने बहुत से सौटकट अपनाए थे इसका नतीजा ये हुआ कि भारत के साथ आजाद हुए देश भारत से बहुत आगे निकल गए हम वही के वही रह गए आज हमें अपने देश को उस पुरानी गलती से बचाना है मैं आपको उदान देता हूँ आज हम सभी के जीवन में बिजली कितनी जरूरी हो गई है कि हम सभी देख रहे हैं अगर बिजली ना हो तो मोबाइल चार्ज भी नहीं हो पाएगा न टीवी चलेगा इतना ही नहीं की नहीं भरेगी टंकी नहीं भरेगी तो पानी नहीं आएगा पानी नहीं आएगा तो खाना नहीं पकेगा आज बिजली इतनी ताकतवर बन गई है हर कोई काम बिजली से जुड़ गया है और भाई ये बैनो अगर ये बिजली नहीं होगी तो फिर शाम को धीबरी और लाल लेकिन बिजली शौट कट से पैदा नहीं की जा सकती चारखन के आप लोग तो जानते हैं कि बिजली पैदा करने के लिए प्रावर प्लांट लगाने पड़ते हैं हजारो करोड उप्य का निवेश होता है इस निवेश से नए रोजगार भी मिलते हैं नए अवसर भी बनते हैं जो राजनितिक दल शौट कट अपनाते हैं वो इस निवेश का सारा पैसा जनता को बहलाने में लगा देते हैं यह तरीका देश के विकास को रोकने वाला है देश को दसको पीछे ले जाने वाला है आज बाबा धाम से मैं आप लोगों को सभी देश वास्यों को इस शौट कट की राजनिति से बच कर रहने का रदेपुर्वा आग्रह कर रहा हूँ शौट कट की राजनिति करने वाले कभी नए एरपोट नहीं बनवाएंगे कभी नए वरहादुनिक हाइवेज नहीं बनवाएंगे वे कभी भी नए एम्स नहीं बनवाएंगे हर जिले में वो कभी मेडिकल कॉलेज नहीं बनवाएंगे मैं आपको एकुदान देना चाहता हूँ आज यहां जारखन में हजारो करोड की नई सडकों के लिए इस लान्यार और लोकारपन हुआ है किसी के लिए बहुत आसान है यह कह देना कि अपसे जारखन में ना बस का टिकेट लगेगा ना आटो में चड़ने का पैसा देना होगा और नहीं रिक्से का कोई भड़ा लगेगा सुनने में यह बहुत लोग लुपावना लगता है लेकिन ऐसी लोग लुभावन गोशना है यह शौटकट एक दिन लोगों को ही कंगाल कर देते हैं जब सरकार के पास पैसा ही नहीं आएगा तो फिर वो नई सडकों के लिए कहां से खर्च करेगी नई हाइवे कहां से बनवाएगा इसलिए ऐसे लोगों से जार्खेन के निवासियों को भी सतरक रहने की ज़रूत है मेरे भाईयों बेहनों आज एक और आगर मैं देवगर के लोगों से करना चाहता हूँ आज यहां इतनी सुविदाय बन रही है तो उनका खयाल रखने का दाइत्व भी मेरे देवगर के भाईयों बेहनों का है देवगर को बाबा धाम को स्वच्छ रखने की जिम्मेदारी हम सभी भाई बेहनों की है और यास्तरी आता है परियेटरक आता है विदेशी टुरिस्ट भी आता है तो सोच्छता उसके लिए पहली आवशक्ता होती है मैं चाहता हूँ यह सोच्छता हम सब की जिम्मेवारी है हम अगर सबत ले कि मैं गंद्द की करूँंगा नहीं मैं गंदकी करने नहीं दूँगा तो स्वच्छता के लिए और कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी भाग्यों बहनों आपको कोशिश करनी है कि स्वच्छता की रंकी में कि हमारा देवगार देश के अवल सहरों में आना चाहिए आना चाहिए आना चाहिए आना चाहिए आप लोग मेरी मदद करोगे क्या देवगार को स्वच्छ बनाओगे क्या हिंदुस्तान में सबसे शांदर बनाओगे क्या देखे मैंने जितना काम किया है अब मैं इतना थोड़ा सा काम आप से मांग रहा हूँ जारखन को आगे बढ़ाने के लिए देश को आगे बढ़ाने के लिए ऐसे ही हमें समने मिलकर के काम करना है और इसी भावना के साथ हमें देवघर को भी आगे बढ़ाना है सांधाल परगना को भी आगे बढ़ाना है हमारे जारखन को भी आगे बढ़ाना है और पूरे हिंदुस्तान को भी आगे बढ़ाना है इसी एक भावना के साथ बाबा के चर्णों के फिर एक बार परणाम करते हुए आप सब का धन्यवाद करते हुए मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद